नमश्कार दोस्तो इजी नौकरी चैनल पर आप सभी स्टूडेंट्स का भारदिक स्वागत है दोस्तो रेलवे भरती 2018 की 90,000 बरतिया निकले हुई है और उनकी जो फॉर्म बनने की प्रोसेसिंग है अभी वो चल रही है 31 मार्ज डेट है लेकन उससे पहले कल 11 मार्च को रेल माध्यम से हमें एक्जामिनिशन सेंटर चुन सकते हैं तो उनी सभी जवाबों को लेकर मैंने ये वीडियो बनाया है अगर वीडियो वास्तवी क्रूप में आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इसके लाब बैल आइ टेकनिशन गुरूप डी का है दोनों का है तो वह दोनों जो भरतिया होंगी वह 21 शहरों में आई जितोंगी अब बहुत सारे स्टूडेंट्स सवाल यह करते हैं कि मैंने जैसे एहमदाबाद से जोन से फॉर्म बरा है तो क्या मेरा जो और रहने वाला मैं हर्याणा का पड़ेगा यह एहमदाबाद में पड़ेगा तो दोस्तों आपने जिस जोन से फॉर्म भरा है उसी जोन में आपका फॉर्म फिलोगा अब मैं रहने वाला विलाबाद का और भर राओं में कोलकता जोन से तो आपका जो सेंटर पड़ेगा वो कोलकता जोन में पड़ेगा तो इसलिए अगर आपको अपने जोन या जिस राज्य में रहते हैं वहाँ के जोन से फॉर्म बर रहे हैं आपका जो एक्जामिनेशन इंटरेफ वहीं पड़ेगा। सत्रे आरर बीज हैं सत्रे आरर बीज केंदर बनाई जाएंगे जिन शेहरों में आरर बीज हैं। इसके अलावा जो परिक्षा होगी वो कुल मिलाकर 21 शेहरों में चार नए शेहर इसमें जोड़े गए हैं जहांके परिक्षा आयुजित की आएगी। या वहाँ जाने की विवस्ता कर सकें। तीन दिन पहले जो एटमेट काड़ आएगा उसमें आपका सेंट्रल का नाम होगा। क्योंकि रेलवे में इस तरह की कोशिश रहती है कि फरजी तरीके से नोकरीब प्राप्त करना। लेकिन अब यह सारी चीज हैं। रेलवे के द्वारा बिलकुल विवस्त रूप से खतम कर दी गई हैं। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि 21 शहरों में परिक्षा होगी और किस तरह की जिस जोन से आप मराएंगे उसी जोन में आपका एग्जाम होगा। यह निश्चित है ठीक है और उसी शहर में भी निश्चित ही आउजचित केगा क्योंकि रेलवे मंतरी ने सपस्ट कर दिया है कि किसी अन्य शहर में एहमदाबाद है तो इसका यह नहीं है कि आपका गांधी नगर में हो जाए या गुजरात के अन्य शहरों में इसका होगा वो एहमदावाद शहर में ही ओनलाइन रूप से आईचित होगा तो मुझे लगता है मैंने सारी क्वारीज आपकी फिलप कर दी हैं अगर कोई भी और अधर क्वारीज हो तो आप कमेंट के रूप में बता सकते हैं जिस सब्सक्राइब करेंगे अगले वीडियो के साथ एक बार फिर मुलागात करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद